हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11 Apr से लेकर 17 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और अभी करेंटली मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप अगर व्हाट्सएप मैसेज या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए। और देखिए, जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो सकता है क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप अगेन मैं कहूँगी व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज मुझे करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of wands and work on what has been spoiled. तो देखिए, work on what has been spoiled का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि पीछे या तो आपसे कोई गलती हुई है या फिर कुछ गलतियां हुई हैं या फिर कोई चीज़ ख़राब हुई है, और इस वीक उन्हीं गलतियों को या फिर उस गलती को आप सुधारना चाह रहे हैं, ख़राब चीज़ों को ठीक करना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। और देखिए, जो लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं उनके लिए ये कार्ड बहुत ही क्लियर गाइडेंस दे रहा है कि अगेन आगे बढ़ने से पहले जो चीज़ें ठीक नहीं हैं उनको ज़रूर आप ठीक कर लें। क्योंकि देखिए, अगर हम गिटार में से म्यूज़िक बजाना चाहते हैं तो सबसे पहली चीज़ होती है कि वो गिटार सही कंडीशन में हो। क्योंकि देखिए, जितना भी अच्छा हमें गिटार बजाना आता हो, लेकिन अगर गिटार ठीक नहीं है या फिर टूटा हुआ है, ख़राब है, तो उसमें से अगेन अच्छा म्यूज़िक हम नहीं बजा पाएंगे। इसीलिए देखिए, आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर work on what has been spoiled का कार्ड कहता है कि आप जो गलतियां हैं, जो चीज़ें ठीक नहीं हैं, अगेन उनको ज़रूर ठीक करें, उनको ज़रूर सुधारें। और देखिए, अगेन ऐसा ही आप लोग करते हुए दिख रहे हैं और कहीं बहुत ही कॉन्फिडेंटली, बहुत ही सेल्फ एश्योरिटी के साथ आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं, नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करते हुए दिख रहे हैं। और जो भी लोग आपके आसपास हैं उनकी तरफ से भी बहुत एक कोऑपरेटिव, बहुत एक सपोर्टिव एनर्जीज रह रही हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई ख़ास इंसान है
जिनकी तरफ से अगेन बहुत सपोर्टिव एनर्जीज़ हैं। हालांकि आपको ऐसे लग सकता है कि उनके साथ आपके व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, लेकिन आप लोगों का बॉन्ड इस वीक काफ़ी स्ट्रांग रहता हुआ दिख रहा है। और फिर से देखिए इसी कॉन्फिडेंस के साथ आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों को सुधारते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों को ठीक करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ भी इस वीक स्पेसिफिकली आपके वर्क फ्रंट में आती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट से आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of wands reverse and operation. और देखिए ऑपरेशन का कार्ड कहीं लो एनर्जीज़ की बात करता है, कहीं you know बहुत ग्रेट नहीं अगेन फील करने की बात करता है। और ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि लव रिलेशनशिप से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि कोई मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ आप पाना चाह रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको लेके आपको इस वीक ऐसे लग रहा है कि भाई आप करना तो चाह रहे हैं लेकिन आपके पास उतने रिसोर्सेज ही नहीं हैं, आपके पास वो माहौल नहीं है, वो you know circumstances नहीं हैं जिससे कि आप उस चीज़ को पा पाएँ। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी फिर से मैं कहूँगी कि कहीं बहुत रिस्ट्रिक्शंस आप महसूस कर रहे हैं, बहुत लिमिटेशंस आप महसूस कर रहे हैं। जैसे होता है ना कि हम कुछ करना चाहते हैं और हमें ऐसे लगे कि हमारे हाथ बंधे हुए हैं, तो बहुत एक हेल्पलेस सी भी फीलिंग होती है। और कुछ ऐसा ही मन ही मन अगेन मैं कहूँगी उसी चीज़ को लेकर आप महसूस भी करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज की बात करता है, तो फिर से इसी वजह से या अदरवाइज भी सरफेस लेवल के लिए भी एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज हैं, जहाँ पे देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो लोग आपके आसपास हैं वो कहीं इतने सपोर्टिव आपके गोल, आपके मकसद के लिए नहीं हो रहे हैं, या फिर देखिए एक्सटर्नली कुछ इश्यूज हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हैं, या फिर इंटरनली ही आप एक दुविधा में हैं। तो देखिए ओवरऑल पर्सनल फ्रंट के लिए बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं दिख रही हैं। नटशेल में एक दुविधा है, एक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज हैं जिसकी वजह से आप इमोशनली, मेंटली या फिर फिजिकली भी लो फील कर रहे हैं। और कहीं देखिए एक लिमिटेशंस, एक रिस्ट्रिक्शंस भी आप महसूस कर रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए थर्ड क्वार्टर मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है एडजस्टमेंट्स आर रिक्वायर्ड। देखिए इस वीक जो भी आप पाना चाहते हैं जेमिनीज, उसके लिए कुछ कॉम्प्रोमाइज़ेज़ आपको करने पड़ सकते हैं, कुछ एडजस्टमेंट्स आपको करनी पड़ सकती हैं। और देखिए ये ज़िंदगी है और एडजस्टमेंट्स, कॉम्प्रोमाइज़ेज़ इस ज़िंदगी का ही एक हिस्सा हैं। यानी कि कोई भी इस दुनिया में इंसान नहीं है जिसको कभी भी अपनी लाइफ में एडजस्टमेंट्स ना करने पड़ें। लेकिन देखिए जब भी भी ये एडजस्टमेंट्स हम कर रहे हों, हमें एक चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि हम you know अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को ना कॉम्प्रोमाइज़ करें, कहीं you know हम अपने आप को बहुत ज़्यादा बैक सीट पे ना रखें, क्योंकि हर चीज़ में एक बैलेंस बहुत ज़रूरी होता है। और देखिए दूसरी बात, जो भी चीज़ें आपको पर्सनल फ्रंट पे परेशान कर रही हैं, थोड़ा सा आप कोशिश करें कि यही एनर्जीज़ आपके ऊपर हावी ना हो, क्योंकि देखिए जब हम बहुत इन चीज़ों को अपने माइंड में बड़ा बनाते हैं या फिर बहुत इन चीज़ों को महसूस करने लगते हैं, तो ये चीज़ें इतनी बड़ी हो जाती हैं और हम इतने वीक हो जाते हैं कि फिर ये चीज़ें हमारे ऊपर हावी होती हैं और हमें इनमें से बाहर निकलने का रास्ता नहीं दिख पाता है। और जब देखिए जितनी भी बड़ी चीज़ें हों एक्सटर्नली, हम बहुत स्ट्रांग रहते हैं या फिर हम उनको इतना ज़्यादा दिल में नहीं महसूस करते हैं, मन में नहीं महसूस करते हैं, तो ये चीज़ें छोटी हो जाती हैं, हम बड़े हो जाते हैं और ये हम पर हावी नहीं होती हैं। और देखिए ऐसे में हम इनमें से बाहर निकल ही जाते हैं। और देखिए यही ज़िंदगी भी है, जितना हम स्ट्रांगली हर चीज़ को फेस करते हैं उतना ही हम जो भी चीज़ें हमें परेशान करती हैं उनको छोटा कर पाते हैं और बियॉन्ड द पॉइंट हम परेशान नहीं होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल जेमिनीज इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।